जैश्री क्रिष्टा राधे राधे आज हम सुनेंगे छट परो पर सुनी जाने वाली छटी मैया की सभी कहानिया चटी मैया सभी पर अपनी कृपा बनाए रखें सभी के संतानों की रक्षा करें सभी पर अपनी कृपा दरश्टी बनाए रखें किसी के घर में भी कोई भी द पॉरानिक कथा की अनुसार बहुत समय पहले एक राजा थे जिनका नाम प्रियवरत था उनकी पत्नी का नाम मालिनी था राजा और रानिके कोई भी संतान नहीं थी और इसी कारण राजा प्रियवरत बहुत चिंतित रहते थे एक दिन राजा प्रियवरत कशप रिशी से मिले और संतान प्राप्ति का उपाय पूछा उन्होंने रिशी को परणाव किया और कहा ए रिशीवर आप मुझे संतान प्राप्ती का कोई उपाय बताईए तब रिशी ने राजा से गार्तिक मास में पुत्रेश्टी यग्य करने को कहा और राजा ने अगले ही दिन यग्य कराने का निश्चे कर लिया महरिशी कश्यप ने अनेकों महात्माओं और रिशियों के साथ राजा और राणी के साथ यग्य को संपन किया यग्य कराने के कुछ दिन बाद राजा प्रियवरत की पत्नी मालिनी ने गरब धारन किया नौ महीने बाद उन्होंने एक पुत्र को जनम दिया, लेकिन यह पुत्र मरा हुआ था, मरत शिशु को अपनी छाती से लगा कर ताजा प्रियवरत और उनकी पत्नी बहुत विलाप करने लगे, तभी एक आश्चरी जनक घटना घटी, एक जोती उक्त विमान प्रत्वी की ओ और आता दिखाई दिया, पास आने पर लोगों ने देखा कि उस विबान में एक दिवी इस्त्री बैठी है, उन्हों देवी ने राजा प्रियवरत से कहा कि मैं ब्रम्भा की मानस पुत्री हूं, संतान प्राप्ती की इच्छा रखने वाले को संतान प्राप्ती का वरदान देती हूं, इसके अलावा जो सच्छे भाव से मेरी पूजा करते हैं, मैं उनकी सभी प्रकार की मनोरत को पूर्ण कर देती हूं, और जैसे ही उन देवी ने उस म्रत शिशु के शव को सपर्ष किया, वह शिशु जीवित हो गया, यह देखकर राजा प्रियवरत और उनकी पत्नी मालिनी बहुत खुश हुए, और अनेकों प्रकार से देवी की स्तुती करने लगे, यह सब देखकर राजा बहुत प्रभावित हुए, और शश्टी देवी यानि छट पूजा के परचार परसार में लग गए, राजा और उनकी पत्नी ने कार्तिक शुक्रिपक्ष क शश्टी तिथी को शश्टी देवी का पूरे विती विधान से पूजन किया, बस तभी से छटी मैया की पूजा करने का यह परव शुरू हो गया, बोलिए छटी मैया की जय हो, यह छटी मैया जैसे आपने राजा और राने पर कृपा की, जैसे उन्हें संतान सुक दिया, उनकी संतान की रक्षा की, वैसे ही आपकी पूजा करने वाले, व्रत कथा पढ़ने वाले, सुनने वाले, सभी पर अपनी कृपादरश्टी पनाए रखना, अब सुनते हैं छटी मैया की दूसरी कहानी, बोलिए छटी मैया की जै हो, बहुत समय पहले की बात है, एक बुढ बुढिया माई की परिवार में उसका बेटा था और बहु थी, बुढिया माई छटी माता की परमभक्त थी, हर साल छट माता का वरत करती थी, परन्तु बुढिया माई की बहु पूजा पाठ में विश्वास नहीं रखती थी, नए विचारों वाली थी, वो भगवान को मा पूजन की सामगरी लाता आम की लकड़ी लाता लेकिन पूड़िया माई की वहू जो थी वो ना तो काम में मदद कर रही थी बलकि खड़ी-खड़ी हस रही थी और ताने मार रही थी कह रही थी माजी दुनिया कहां से कहां पहुँच गई लोग आसमान छू रही हैं और आप आज भी इतनी अंदविश्वासी हो लेकिन अपनी बखु की बातों का बुड़िया माई पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा था वो तो पूरे लगन के साथ पूरे ध्यान के सा अपनी पूजा की तयारी कर रही थी बुड़िया माता तो पूजा की तयारी कर रही थी पर जब पहुँ ने देखा कि मेरी बातों का कोई भी असर नहीं हो रहा है तो उसे बड़ा गुस्सा आया वह बोली कि माजी ये सब क्या बेकार का आपनी ढोंग रचा रखा है अपनी उम्र देखी है इस उम्र में तीन दिन तक भूकी रहोगी तो बिमार पड़ जाओगी अपनी सेहत भी काड़ लोगी खुद तो परिशान रहोगी ही हमें भी परिशान करोगी ना जाने क्यों लोग भूकी प्यासे रहकर खुद को कश्ट देते हैं बहु की बाते सुनकर उसके भूले पन पर बुडियां माई वुसकुराने लगी और कहने लगी अरे बहु ऐसा नहीं कहते तुम्हें पता है शादी के बहुत समय बात तर जब मुझे संतान नहीं हो रही थी तब मैंने छटी मैया के इस वरत को किया तो छटी मैया ने मेरी पुकार सुन ली तुम्हें पता है तुम्हारा पती छटी मैया का ही परशाद है यह अंदविश्वास नहीं है बहू माता तो कनकन में निवास करती है मेरी बात मानो तो तुम भी मेरे साथ छटी मैया के इस वरत को करो छटी मैया की तिरपा होगी तो तुम्हारी वी गोद फर जाएगी और तुम्हारी सारी दुख तकलीफ भी खतम हो जाएगी लेकिन बहु कहां सुनने वाली थी वो तो मुझे डेडा कर सासुमा से बोली कि मुझे कौन सा दुख है जो मैं पूजा पाठ करूँ मैं नहीं करने वाली पूजा पाठ मुझे तो सुन्दर पती मिला है जीवन में सब सुख मिला है आलिशान घर है दिन रात मस्त रहती हूँ और रही संतान की बात तो जब होनी होगी तब हो जाएगी करम परधान है सासुमा करम परधान बाकी तो सब बेकार की बाते होती हैं बुडिया माई ने बहुत समझाने की कोशिश की लेकिन बभू ने कोई भी बात नहीं मानी वो तो ठहरी नास्तिक बार बार बस छटी मैया की बुराई ही किये जा रही थी तब ही उसका पती वहाँ पर आ जाता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कहता है देखो देवी देवताओं के आगे एहनकार की बाते नहीं करने चाहिए तुम भी वरत और पूजा करने में मा का सहयो करो लेकिन उसने अपने पती की बात भी नहीं मानी और बोल दिया कि मुझे नहीं पढ़ना इस अंधविश्वास के चक्कर में जब पती भी ठक गया उसे समझाते समझाते तो कहने लगा ठीक है तुम्हें जो करना है करो मैं तो घाट सजाने जा रहा हूँ जिसे की मेरी मा छटी मैया की पूजा कर सके अब बेटा तो घाट सजाने चला जाता है और घाट सजाने में जुट जाता है अपनी मा की पूजा में मदद करता है आम की लकडी जला कर अपनी मा के साथ ठिकवा सिकवाता है पुरे भक्ती भाव से दोनों मा बेटे छटकी पर्व को मनाती है बुड़ी अम्मा बेटी की घर और दुआर को गाएं की गोबर से लीपती है तब ही उसकी बहु मो बनाते हुए कहती है हाई राम पता नहीं कून सा त्योहा रहे पूरे घर को गोबर ही गोबर बना के रख दिया कितनी दुरगंद आ रही है तब उसने अपने पती से कहा कि तुम और तुम्हारी मा बड़े भक्त बन रहे हो देखो तुम्हारे अंदर से भी गोबर की बदबु आ रही है नहा दोकर साफ होकर ही अब घर में आना बहु की बाते सुनकर बुढ़िया माई बहु को समझाती है अरे बेटा तुझे नहीं पता जिस गोबर को तु दुरगंद कह रही है उससे तो घर की भी बहुत सी बिमारिया दूर हो जाती है इतना सुनकर तो बहु और बिगड़ गई और छुझला कर वो ली कि माजी पहले तो लकड़ी पर ठिकुआ बनाया अब गोबर से लीप कर पूरे घर को गोबर गोबर कर दिया ये क्या लगा रखा है तब ही बेटा कहता है कि तुम मेरी माँ से जगड़ो मत चलो अब जाकर तयार हो जाओ खाट पर जाने का समय हो रहा है वे सभी खाट पर चल दिये पीछे पीछे बुड़ी हमाई गीत गाते चल रही थी लेकिन बहो को तो इन सब में कोई भी रुची नहीं थी वो तो आगे-ागे बस मेला देखने जा रही थी जब उसके बेटे ने समझाया तो वह कहती है कि मुझे पुजा पाठ में कोई रुची नहीं है मैं यहाँ पुजा करने नहीं आई हूँ मैं तो मेला गोमने चली जाती है बुडिया माई का बेटा पूजा पार्ठ में अपनी मा की मदद कर रहा होता है जैसे ही वह नहाने को डूब की लगाता है चटी मया के कोप से वह डूब जाता है डूपता डूपता जोर जोर से चिकने चिलाने लगता है कि बचाओ बचाओ लेकिन किसी को भी पता नहीं चलता कि आवाज कहां से आ रही है आप सभी चिलाने लगते हैं कि कोई तो डूप गया है बुड़ी अम्मा को पता चलता है कि उनी का बेटा नदी भी डूब गया है तो छाती पीठ कर रोने लगती है और छट माता से प्रार्थना करती है हे मा, मैं भी मा हूँ और तुम भी मा हो तुम कैसी मा हो जो तुमने एक मा से उसका बेटा ही छीन लिया हे मा ये तो तुम्हारा ही आशिरवात था मेरी भक्ती में कौन सी कमी रह गई जो तुमने मेरी गोद को सुना कर दिया मेरे लाल से ऐसी कौन सी भूल हो गई थी जो तुमने मेरे लाल को ही छीन लिया हे मा मैं तो तुम्हारी पूजा करने आई थी लेकिन तुमने तो मेरी दुनिया की उजाड़ दी यदि अंजाने में मुझसे या मेरे बेटे से कोई गलती हो गई हो तो मेरे बेटे को सजा मत दो तुम्हें अगर सजा देनी ही है तो मुझे सजा दे दो यदि तुम मेरे बेटे को नहीं लोटाओगी तो तुम्हारे यह बुड़ी भक्त नदी में कूद कर यही प्राण दे देगी बुड़िया माई रो रो कर छटी मैया से प्रार्थना कर रही होती है तब ही बहु को पता चलता है कि उसका पती नदी में डूब गया है वह दोड़ी दोड़ी आती है और देखती है उसकी सास दहाड़े मार मार कर रो रही है तब वह भी अपनी सास पर चीखने चिलाने लगती है रोने लगती है कहती है कि मैंने तो पहले ही कहा था इस पूझा पाठ के चक्कर में मत पड़ो तुम्हारे अंदविश्वास ढोंग के कारण ही आज मेरा पती मुझसे दूर चला गया और इसी तरह कहते कहते छटी मईया को भी कोसने लगती है सभी लोग द्रह द्रह की बाते करने लगते हैं छटी मईया से प्रार्थना करने लगते हैं कि हे मईया इस बुड़ी मईया की पुकार सुन लो छटी मईया तो है ही दयालू वे कभी भी अपने भक्तों को निराश नहीं करती कभी उन्हें बेह सहारा और उदास नहीं छोड़ती बुड़ी मैया अपने पुतर के वियोग में जान देने को नदी के पास जाती है तभी नदी की अंदर से एक लहर उठती है और लहर किनारे की ओर आती है उसी लहर में बुड़ीया माई का बेटा भी पाहर निकलाता है इस द्रश्य को देखकर वहां खड़े सभी लोगों की आँखे खुली की खुली रह जाती है सभी की आँखों में खुशी के आसू आ जाती है तब बुड़ीया माई खुशी से रोने लगती है और छटी मैया का धन्यवाद करने लगती है तब ही बादलों में से विजली करकड़ाने की अवाज आती है और छटी मैया कहती है कि ये बेटी मैं कभी भी किसी का अहित नहीं करती मैंने तो तुम्हारी बहु की आँखों से अज्ञान का परदा हटाने के लिए ही तुम्हारे बेटे को पाने में डुबोया था ये बेटी मैं तो सदैव अपने भगतों की रक्षा करती हूँ जो कोई भी मेरी पूजा सच्चे मन से करता है मैं उसकी सभी मनो कामनाई पूरी करती हूँ इतना कहकर छटी मैया अंतर ध्यान हो जाती है सभी छटी मैया के नाम का जरजेकारा लगाती है सास वहू और बेटा सब खुशी खुशी मिलकर छटी मैया की पूजा करते हैं ए छटी मैया सभी पर अपनी कृपा बनाए रखना सभी के घर में सुक शानती देना सभी के बच्चों की रक्षा करना बोलिए छटी मैया की जै हो छटी मैया को भगवाल सूर्य नरायन की पहन माना जाता है तो अब मैं आपको भगवाल सूर्य नरायन की ही एक कहाने सुनाती हूँ बोलिए सूर्य नरायन भगवान की जै हो इसी गाउं में एक बुढिया माई रहती थी बुढिया माई बहुत धरम करम वाली थी बहुत पूजा पाट करती थी दान पुन्य भी पहुत करती थी और अपने इसी पूजा पाट और दान के बदोलत बुढिया माई ने साक्षात सूर्य नारायन को अपने बेटे के रुग में प्राप्त किया आप सोच रहे होंगे कि साक्षात सूर्य नारायन बुढिया माई के बेटे कैसे हो गए तो बात उन दिनों की है जब बुढिया माई युवा थी विवा की बहुत समय बाद भी उन्हें संतान की प्राप्ति नहीं हुई तब उन्होंने सुर्य नरायन भगवान की बहुत पूजा की बहुत तपस्या की सुर्य नरायन की वरत किये और इस पर सुर्य नरायन भगवान प्रसन्न हुए और उसके सामने प्रकट हुए तब उन्होंने पूछा कि आपको क्या वर्दान चाहिए मैं आपकी पूजा और भगती से बहुत प्रसन्न हूँ तब बुढिया माई ने सुर्य नरायन जैसे पुतर की इच्छा की तब सुर्य नरायन कहने लगे कि माई मेरे जैसा तो किवल मैं ही हूँ मैं आपकी पूजा से और आपकी भगती से प्रसन्न हूँ इसलिए मैं स्वेम आपके पुतर के रोक में आपके घर में रखूँगा लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने एक शर्थ भी रखी भगवान सूर्य नाराइन बोले कि आप तो जानते ही हैं स्रिष्टी का संतुलन मेरे बिना बिगड जाएगा अगर मैं हर समय आपके घर में रखूंगा तो इसलिए मेरे बिना स्रिष्टी नहीं चल पाएगी तो जब आपको मेरी आफशता होगी तब आप मुझे याद कर लेना और मैं आपके सामने उपस्तित हो जाया करूंगा अन्य था मैं आपके साथ नहीं रहूंगा तो उन्होंने तो सूर्य देव जैसे पुत्र की मांग की थी इसलिए उन्होंने सूर्य देव की शर्ट को भी स्विकार कर लिया कुछ समय बाद उनके पती का भी तेहां थो गया अब तो पुढ़िया माई घर में विलकुल अकेली रहने लगी भगवान सूर्य नरायन कभी कभार उनके पास आते और फिर अंतर ध्यान हो जाते एक दिन उन्होंने भगवान सूर्य नरायन का ध्यान किया तब सूर्य नरायन उनके बेटे के रुक में उनके पास प्रकट हुए तब उन्होंने कहा देखो बेटा अब मैं घर में बिल्कुल अकेली रहती हूँ मुझसे अकेले नहीं रहा जाता मेरी उम्र भी हो गई है अब तुम्हें विवाह कर लेना चाहिए तब भगवान सूरिय नरायन ने उनके पुत्र होने का फर्श निभाया और विवाह भी कर लिया घर में बहु आ गई लेकिन भगवान सूरिय नरायन तो अपनी शर्ट के मताबिक घर में नहीं रुख सकते थे कभी कभार ही घर में आते एक दिन बहु पूछने लगी मा जी मेरे पती घर में क्यों नहीं रहते तब उन्होंने कहा देखो बेटी मेरा बेटा बहुत दूर काम करता है दूसरे शहर में जाता है इसी लिए घर में नहीं रह सकता बहु विचारी बान गई अब दोनों सास बहु घर में रहने लगी कार्तिक का महीना आया तब सास बहु दोनों कार्तिक मास का इस्नान करने लगी सुबे सवेरे जलती उठती नहा धोकर भगवान विश्नु की पूजा करती तुलसी सीचने जाती बड़ पीपल की पूजा करती जब पूजा करती तब प्रार्थना करती और हमेशा यही कहती कि मुझे मेरे पती का साथ मिले मुझे मेरे पती का प्रेम प्राप्थ हो इस तरह से पूजा पाठ करते करते उन्होंने पूरा कार्थिक का महिना बिता दिया कार्थिक महिने के आखरे दिन उन्होंने ब्रामणों को जिमाया दान दक्षिना देकर कार्थिक मास की व्रत का उध्यापन भी कर दिया अब बहु भगवान विश्णों से प्रार्थना करने लगी ये प्रभू यदि मैंने सच्चे मन से कार्थिक मास में आपकी पूजा की है व्रत किया है तो मेरी प्रार्थना सुईकार करो जे मेरे पती का साथ मिले और मेरे पती का प्रेम प्राप्थ हो अब तो भगवान को चिंता होने लगी क्योंकि भगवान तो अंतरियामी है वो जानते थे कि भगवान सूर्य नरायन ही बुडिया के बेटे हैं और इस बहु के पती हैं लेकिन भगवान सूर्य नरायन उनके साथ कैसे रह सकते हैं लेकिन उसने बड़ी शरधा भाव से पुरे कार्तिक के मास का इसनान किया था इसलिए भगवान को उसकी मनोकामना पूरी करनी ही थी जैसे ही भगवान ने तथास्तु कहा भगवान सूर्य नरायन के विचारों में परिवर्तन हो गया और वह तुरन थी बुड़िया माई के घर में प्रकट हुए और कहने लगे माई मेरा मन कर रहा है कि मैं कुछ समय तक आपके साथ ही रहूं कुछ समय आपके साथ व्यतीत करूं बुड़िया माई तो जानती थी कि भगवान सूर्य नरायन अगर मेरे साथ रहेंगे मेरे घर में रहेंगे तो स्रिष्टी का संतुलन भिगड़ जाएगा लेकिन इसके साथ साथ ही वे अपने बेटे के घर आने से बहुत खुश भी थी उन्होंने कुछ भी नहीं कहा रात हुई तो भगवान सूर्य नरायण सो गए भगवान सूर्य नरायन के विश्राम करते ही तो स्रिष्टी में हाहकार मच गया सभी देवता भागे भागे बुड़िया माई के घर आए और बुड़िया माई से कहने लगे हेमाई भगवाल सूर्य नरायन को हमारे साथ जाने की अनमती दो आप तो जानती हैं उनके बिना स्रिष्टी का संतुलन बिगड जाएगा स्रिष्टी में हाहाकार मच गया है जब बखुने देखा कि इतने सारे देवता हमारे घर में आए हैं तब वह कुछ समझ नहीं पाई तब बढ़िया माई कहने लगी देखो बेटी तुम्हारे पती सापशात सूर्य नरायन का अवतार हैं सूर्य नरायन के बिना स्रिष्टी का संतुलन बिगड जाता है इसलिए भी हमारे साथ नहीं रह सकते तुमने कारतिक मास का इसनान और वरत बहुती शरदाफाव से किय इसलिए भगवान ने तुम्हारी मनोकामना पूरी की और सूर्य नरायन हमारे साथ रहने आ गए लेकिन देखो तो इसकी कारण स्रिष्टी में हाहकार मच गया है बहु ने सारी बात को समझा तो सूर्य नरायन को जाने की अनुमती दे दी भगवान सूर्य नरायन के लोटत से बहु को एक सुंदर पुत्र की भी प्राप्ति हुई है सूर्य नरायन भगवान जैसे आपने बुढ़िया माई के मनोकामना पूरी की वैसे ही आपकी पूजा करने वाले कथा पढ़ने वाले व्रत करने वाले सभी की मनोकामना पूरी करना कहते सुनते सब पर अपनी कृ पद्रिश्टी बनाए रखना बोलिए सूरी नरायन भगवान की जैहो अब सुनते हैं गनेश जी की कहानी बोलिए गनेश कजानन की जैहो एक बार गनेश जी एक छोटे से बालक का रूप बना कर चुटकी में चावल और चम्चे में दूद लेकर निकले हर किसी से कहने लगे कि कोई मेरी खीर बना दो कोई मेरी खीर बना दो लेकिन सब लोग हसने लगे बला इतने से चावल और दूद की भी कहीं खीर बनेगी आगे चले तो एक बुड़िया माई बैठी थी कहने लगे माई मेरी खीर बना दो तब बुड़िया बोली अच्छा ला मैं बना दू ते सबसे बड़ा बरतन चूले पर चड़ा दिया उसमें दूद चावल गिरे तो देखती क्या है जो थोड़े से चावल और दूद बरतन में डाला था बरतन तो पूरा भर गया तब गनेश जी बोले दादी जी में नहा कराता हूँ थोड़ी देर में खीर बन कर तयार हो गई तो बुढिया माई के पोते पोती खीर खाने के लिए रोने लगे बुढिया माई ने कहा गनेश जी तेरे भोग लगे ऐसा कहकर चूले में थोड़ी सी खीर डाली और कटोरी भर भर के खीर बच्चों को दे दी बुढिया माई की पडोसन उपर से देख रही थी बुढिया माई ने सोचा इसे खीर न दी तो चुगली कर देगी एक कटोरा भर के खीर उसे भी दे दी बैटे की बहुने भी चुपके से एक कटोरा खीर खा ली और कटोरा चकी के नीचे छुपा दिया गनेश जी अभी भी नहा कर नहीं आये थे अब तो बुढिया माई को भी भूक लगने लगी उसने भी एक कटोरा खीर ली किवार के बिच्छे बैठ कर कहने लगी गनेश जी आपके बोग लगे ऐसा कहकर खीर खाना शुरू कर दिया इतने में गनेश जी आगे बुढिया माई बोली आजा रे गनेश या खीर खाले मैं तो तेरी ही रहा देख रही थी गनेश जी बोले माई मैंने तो खीर पहले ही खाली बुढिया माई ने पुछा कब खाई गनेश जी बोले जब तेरे पोते पोती ने खाई तब खाई जब तेरी पडोसन ने खाई तब खाई जब तेरी बहु ने खाई तब भी खाई और अब तूने खाई तो मेरा तो पूरा पेट पर गया बुडिया माई बोली बेटा सारी बात सच है और बहु बेचारी का नाम मतले वो तो सुबे से काम में लगी है बला उसने खीर कब खाली तब गनेश जी ने कहा चक्की के निचे देख जुटा कटोरा पड़ा है तो ने तो कम से कम मेरे भोग लगाया वो तो वैसे ही खा गई बुडिया माई बोली बेटा घर की बात है घर में ही रहने दे अब बता बची खीर का क्या करूँ गनीज जी बोले सारी नगरी जिमा दे बुड़िया माई नगरी में नियोता दे आई सारी नगरी जिमा दी बरतन फिर भी खीर से पूरा भरा था राजा जी को पता लगा उसने बुड़िया बुलाई और कहने लगे क्योरी बुड़िया ऐसा बरतन तेरे घर में अच्छा लगे या हमारे घर में तब बुडिया माई बोली राजा जी आप ले लो राजा जी ने खीर का बरतन महल में मंगा लिया महल में आते ही खीर में तो कीडे बकोडे पड़ गए खीर से दुर्गर्द आने लगी राजा जी ने बुडिया बुलाई कहने लगे बुडिया इस बरतन को वापस ले जा ये बरतन हम तुझे ही दे देते हैं बुडिया माई बोली राजा जी आप देते तो पहले ही दे देते ये बरतन तो मुझे मेरे गनेश जी ने दिया बुडिया माई ने बरतन वापस मंगा लिया बुडिया माई के घर आते ही वापस खीर सुगंदित हो गई अब बुडिया माई गनेश जी से बोली कि गनेश जी इस बची कीर का क्या करूँ गनेश जी ने कहा कि जोपड़ी के कोने में कट्टा कोद के गार दे उसी जंगे सुबह उठकर खोधेगी तो धनके दो घड़े मिलेंगे ऐसा कहा कर गनेश जी जाने लगे बुड़ा माई बोली इस चोटी सी जोपड़ी में इतने सारे दनका क्या करूंगी तो गनेश जी ने जोपड़ी के लात मारी जोपड़ी के जंगय पर महल खड़ा हो गया सुबह उठी तो बुरिया माई की बहू फावड़ा लेकर पूरा खर खोधने लगी कुछ नहीं मिला तो बहू बोली सासू जी थारे गनेश जी तो जूटे हैं सासो जी बोली कि वहु मारे गनेश जी जूटे तो नहीं है ला मैं देखो जरा वो सुई लेकर खोजने चली तो टन टन करते दो धन के घंडे मिल गए तब वहु कहने लगी कि सासो जी गनेश जी तो सच्चे ही है तबसास बोली कि हाँ गनेश जी तो सच्चे है गनेश जी तो भावनाओं के भूके है ये गनेश जी महराज जैसे बुड़िया माई को दिया सबको देना सबकी मरोकामना पूरी करना बोली एक जानन गनेश की जय हो एक तबसी था और एक लपसी था तबसी तो भगवान की तपस्या करता और लपसी रोज सवा सेर की लापसी बनाता भोग लगाता घटी बजाता और जीम लेता एक दिन दोनों में जगड़ा हो गया तपसी बोला कि मैं बड़ा हूँ लपसी कहने लगा कि नहीं मैं बड़ा हूँ तपसी बोला कि मैं रोज भगवान की तपस्या करता हूँ इसलिए मैं ही बड़ा हूँ लपसी बोला कि मैं रोज भगवान को सवा सेर की लापसी का भोग लगाता हूँ इसलिए मैं बड़ा हूँ दोनों आपस में जगड रहे थे नारज जी वहाँ से गुजरे तो दोनों को जगड दे देखा पूछने लगे कि क्यों जगड रहे हो तब दोनों ने अपनी अपनी बात कह दी नारज जी बोले कि तुम लोग आपस में जगडा मत करो तुम मेंसे कौन बड़ा है इस बात का फैसला मैं कर दूँगा अगले दिन सुबह सुबह तपसी और लपसी दोनों नहा करा रहे थे नारज जी ने दोनों के रास्ते में सवा सवा करोड की अंगुठी रख दी तपसी ने अंगुठी देखी तो उसने तुरत उठा ली इतनी कीमती अंगुठी देखकर उसके मन में लाला चा गया सोचने लगा कि बड़ी कीमती अंगुठी है इसे बेचूंगा बहुत सारे पैसे बिलेंगे उन पैसों से एक बहुत बड़ा यग्य करूँगा और अपने आपको बड़ा साबित कर दूँगा उधर लपसी ने उठी देखी तो सोचने लगा आरे किसी की कीमतियं उठी गिर गई है लेकिन उसने उठी को हाथ तक नहीं लगाया सोचने लगा कि कहीं मैंने उठा ली तो चोड़ा को मेरे पीछे पड़ जाएंगे कहीं मुझे मार दिया तो वो तो रोज की तरहें सवासेर की लापसी बनाई बगवान को भोग लगाया घंटी बजाई और जीवन लिया थोड़ी देर में नारज जी बहाँ पर आए दोनों कहने लगे कि बताओ नारज जी हम दोनों में से कौन बढ़ा है तो नारज जी बोले कि दोनों खड़े हो जाओ दोनों खड़े हो गए जैसे ही दोनों खड़े हुए तपसी के पैर के नीचे से अंगूठे निकली जो उसने तपस्या करते टाइम अपने पैर के नीचे छुपा ली थी तो नारज जी तपसी से बोले कि इतनी तपस्या कर ली तुने पर तेरे मन का लालच अभी तक नहीं गया जा अब तुझे तेरी तपस्या का भी कोई फल नहीं मिलेगा इतना सुनना था कि तप्सी तो जोर जोर से रोनी लगा रोते रोते नारज जी के पैरों में गिर गया बोला महराज दया करो और बताओ कि मुझे मेरी तपस्या का फल कैसे मिलेगा तब नाराज जी बोले कि जो अपने घर में गाए कुत्ते की रोटी नहीं बनाएगा तो उसकी तपस्या का फल तुझे मिल जाएगा दीवा जलाकर हाथ नहीं जोड़ेगा ब्रामन को भोजन कराकर दक्षिना नहीं देगा तब उसकी तपस्या का फल तुझे मिल जाएगा साड़ी देकर भेट नहीं देगा तो उसकी तपस्या का फल तुझे मिल जाएगा जो सारी कहानी कहेकर तेरी कहानी नहीं कहेगा तब उसके सारे पुन्ये, सारी फल तुझे मिल जाएंगे बस तभी से सभी कथा कहानी के साथ तपसी लपसी की कहानी जरूर सुननी चाहिए नहीं तो किसी भी कथा कहानी का फल नहीं मिलता अब आपको सुनाती हो आड़ी बाड़ी की छोटी कहानी सभी कथा कहानी के पाद आरी बारी की कहानी सुनते हैं और अगर आरी बारी की कहानी ना सुने तो कभी भी किसी कथा कहानी का फल नहीं मिलता तो सुनते हैं आरी बारी की कहानी आरी बारी सोना की बारी जीमें बैठी कान कुमारी कान कुमारी कई कई मांगे 36 करोड की देवता मांगे बाड़ी जिमाएं काई-काई होए अन्न होए, धन होए, लाज होए, लक्षमी होए बिछडियाना मेल होए, निपुतीने पुत्र होए सासो को कुरसन, बहु को जिम्मन उठ भाई तपसी, जीम भाई लपसी भाई को थान, भाबी को मान थाने थारी वारतों को फल और माने मिले मारे बरत को फल बोलिये आड़ी वारी की जै हो